मद्यप्रदेश सरकार के स्कूल शिक्षा विभाग ने वापस स्कूल शुरू करनी के आदेश दिये हैं जसके चलते आज एक सितंबर से कक्षा छटी से बारवी तक स्कूल खुल गए है स्कूल में सकती से कुरोना गाइटलाइन का पालन किया जा रहा है बतादे स्कूल में 50% के साथ बच्चों को प्रवेश दिया गया है कोरोना महमारी को देखते हुए और सरकार की गाइटलाइन को फॉलो करते हुए स्कूल संचालित किये जा रहे हैं स्कूल में प्रवेश के साथ बच्चों के हाथ सेनिटाइज कर टेंपरेचर चेक किया जा रहा है वहीं स्कूल स्टाफ भी बच्चों की पढ़ाई के साथ सुरक्षा को लेकर काफी सतरक नजरा रहा है मद्य पदेशाशन इस्कुल शिक्षावाग ने आज से कक्षा 6 से 12 तक 50 पतिशत उपस्तिति के साथ कक्षाओं को प्रारंब करने का निरदेश दिया है इसी क्रम में हमारे विध्याले में हमने व्योस्ताइब की है सभी बच्चों को सेनेटाइज किया था दोनों तरफ सेनेटाइजर रखें बच्चा अपने हाथ और उनको सेनेटाइज करके जाए साथ ये सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और फर्मल गन की भी व्योस्ता है महिनों बाद स्कूल खुलने पर बच्चों में काफी उत्साहत देखने को मिल रहा है हमारे स्कूल में कोरोना प्रोटेकोल का पूरा पालन किया जा रहा है सोशल डिस्टेंसिंग रखी जा रही है जैसे कि आप देख सकते हैं कि गेट पर ही हमारे यहाँ पर सेनेटाइजेशन हो रहा है और प्रतियक बच्चा हुए जो मास्क लगा कर ही आ रहा है और कभी जो बच्चा मतलब यह पालन नहीं कर रहा है उसको पनिश्मेंट भी दी जा रही है और इसकोल में पूरी तरह से करोना के लिए बचाफ किया जा रहा है बेटेक विवस्ता हमारे यहाँ पर एक ब्रेंज पर एक ही विध्यारती बेट रहा है ताकि टच में ना सके और रेस्ट में भी हम लोग जब लंच करते हैं तो अलगे लगी करते हैं ग्रूप बना कर नहीं करते हैं हम बहुत ही शुरक्षित महशूस कर रहे हैं शुरू में तो डल लगा ताकि शायद हो सकता है इसकोल आएंगे तो कुरोना की वज़े से कुछ हो न जाए पर इसकोल के विवस्ता देखकर लगते हैं कि हमें कुछ नहीं होगा बहुत ही पॉजिटिव माहूल है इसकोल का और पढ़ाय भी अच्छी तरह से हो रहे हैं शुरू में मंगलवार शुक्रवार को इसकोल लग रहे थे हमारे पर अब कंटीनू लग रहे हैं तो अच्छी तरीके से बढ़ाय हो रही है व्यक्ति और बच्चों के भवेश्य निर्मान के लिए शिक्षा काफी जरूरी है इसी को देखते हुए इसकोल वापस शुरू किये गए हैं उज्जैन से म्रदुभाशी के लिए अम्रत बैंडवाल के रिपोर्ट म्रदुभाशी से जुणन के लिए वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूले